दोस्तों, आज मैं आपको पेट की बिमारियों के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसमें गैस परमकरूप से है, या समच्या आम है, जो ज्यादातर लोगों को होती है, पेट में गैस बनने के कई कारण होते हैं, कभी या आपके भूखे रहने या गलत खान पान के कारण होती है, तो कभी या अन्य कारणों से भी होती है, छोटी उम्र से लेकर जुआओं तथा बुजूर्गों में भी पेट में अमल की अधिकता के कारण गैस की समस्या हो सकती ह गैस बनने के परमुख कारण पेट में अमल का निर्माड होना है इसके अलावा अत्यधिक भोजन करना, मानसिक चिंता, ऐसा भोजन जो गरिष्ट हो तथा भोजन को ठीक तरीके से चवा करना खाना, मद्यपान आज कारणों से भी पेट में गैस बन जाती है कभी कभी कुछ बिमारियों जैसे पत्थरी, ट्यूमर, अलसर, वारल फीवर तथा किसी प्रकार के इंफेक्शन के कारण भी पेट में गैस बनना शुरू हो जाता है कई बार कुछ बैक्टरियों के कारण भी यह समस्या हो जाती है जिन में उल्टी, दर्स, पेट में जलन तथा अपच की समस्या सामने आती है इसके अलावा एसीडिटी, काब्ज, फूट फॉइजनिंग तथा कुछ बिशेश दवाओं के से भी गैस की समस्या उत्पन हो जाती है तीखा या चटपटा भोजन भी इसका मुख्य कारण हो सकता है वैसे गैस की समस्या के निराकरण ये शुरुआती दिनों में हो जाए तो इसके गंभीर प्रडामों से मचा जा सकता है तो दोस्तों आज मैं आपको गैस से निजात पाने के लिए जंडू पंचारिष्ट के बारे में बतलाने जा रहा हूँ जो पेट की तथा गैस और कर्ज के लिए एक पूर्ण और सदी है इसमें निम्न घटकों का कुछ सम्चिप्त तथा बिवरन में बताने जा रहा हूँ हाँ तो दोस्तों आज मैं जंडू पंचारिष्ट के मुख्य घटकों के बारे में कुछ बताने जा रहा हूँ इसमें है द्रक्षा जिसे दाक या मुनका भी कहते हैं या खासी पेशाब की जलन तथा कब्ज ना सक है पेशाब भी खुल करके आता है दर्समोल है जो तिदोस्त ना सक होता है खासी स्वास ज्वार आज ना सक है सिर्दर्द भी इसे ठीक होता है सतावर्थ या मधूर, सीत, गुरू, सुनेहन, अस्तेन जनन, मुत्रजनन, सुक्रजनन, अग्नवर्थक तथा तिदोष नासक है गिलोए तिदोष नासक होता है जो इसमें पढ़ा हुआ है रसायन, ज्वरहर, तग, ब्रोक, नासक, पित, सारक तथा भी सगन है इसमें मुलेठी भी पढ़ा है जो मधूर, सीतल, सुनेहन, बल, ब्रिक, रसायन, कफ नासक, स्वर्थ को अच्छा और मधूर बनाने वाला पेशाब की ज़लन को दूर करता है मजीठ जो इसमें होता है पढ़ा हुआ जिन्ड, अतिशार नासक, जिसमें रखत तिशार हो या अमातिशार हो दोनों में यह काम करता है तथा सभी प्रकार की इससे तुटी हुई हट्डियों को जोड़ने में भी यह मदद करता है इसमें होता है धनिया जो मुत्रल है, पाचक है, दाह नासक है तथा प्यास को कम करता है अजवाइन जो गैस को आराम करता है, लौम है जो कफ नासक, धर्द नासक, पेशाप को साफ लाता है रग्त में स्वेट करों को भलाता है, गृत कुमारी पड़ा हुआ है इसमें जो अपने विरेचक गुनों के द्वारा बहुत ही प्रसिद्ध है तथा इसके अलावा चर्म बिकार में भी विशेश रूप से फायदा करती है, बवासीर में भी लाबकारी है, पाचक तिक बलकारक होता है यह लिवर की क्रिया को सुधार करके अन्यका आत्मी करल भी ठीक करती है इसमें एक्तिदोस नासक और सदी है त्रिफला जिसमें हरे बहेरा और आवला का मिश्राण होता है जो पेट की गैस से लेकर के अन्यकई विमारियों का समाधान करती है तथा अरजुन है जो हिर्दय को बलवान बनाता है इसमें है तिकटू जो सोट मेर्च और फीपल का मिश्राण है जो बात पित कप आज करनाज करता है अजमोध है जो रसायन गौर से भरपूर है मुत्तल तथा पत्री में लाबदायक है गठिया, पेटदर, उल्टी, हिचकी आज में फायदेमंद होता है हल्दी है, हल्दी एक बहुत बड़ा एंटिवाइटिक है जो बिगड़े से बिगड़े हुए जुकां, कप, खांची, चर्मरोग, रक्तविकार, प्रमेह आज बिमारियों में फायदा करता है तथा और इसमें सफेद जीरा है जो अतिसार, रक्त्सोदक, सोथर, बातनासक, विशग्म तथा ब्रनरोपन के लिए लाजदायक है इसमें है बला, जो हिदे को बल देता है छेरुगनासक, सिर्दर्थ, स्याइटिका, आज बात बिकारों में लाप्रद है तो दोस्तों, यह हुआ जंडू पंचारिस्ट के बारे में जो इसमें मुखी जो घटक पड़े हुए हैं, इसके बारे में मैं बता रहा था तो सच्मुचिया यह बहुत बढ़िया फायदे मंद होता है जैस्ट्रिफ सिस्टम को सुधारने के लिए तो दोस्तों, इसके सेवन बिधी के बारे में मैं बताने जा रहा हूँ इसका सेवन बिधी है 15 से 30 सेमेल सुभा साम बराबर पानी मिला कर भोजन के बाद जंडू पंचारिस्ट सेवन करते समय निम्न खाद्यपदार्थों का सेवन नहीं करना चाहते जिसमें तहल, खटाई और ज्यादे मिर्च मसाले युक्त भोजन ना लें पथ में फल, हरी सबजियां आज सेवन कर सकते हैं